हेलो एवरीवन, आप लोग की अपनी चैनल Payal cooking में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बाजरा और तिल की लड्डू लेके आई हूँ, राजस्थान की फ़ेमस मिठाई। इसके लिए मैं एक कटोरी बाजरा ले रही हूँ, उसमें थोड़ा सा घी डाल के अच्छी तरह से मुलायम आटा गूँथ के हम तैयार कर लेंगे। देखिए धीरे धीरे पानी डाल के गूँथेंगे ताकि हमारा आटा मतलब गीली ना हो और अच्छा बना लें, कर लेंगे। फिर एक पैन रखेंगे, उसमें दो कटोरी तिल को डाल के, सफ़ेद तिल मैंने ली है और उसको अच्छे से भून लेंगे लेंगे धीमी आंच पे, बिल्कुल ही धीमी आंच पे, नहीं तो तिल फिर हमारा जल जाता है और फिर उसका टेस्ट बहुत बेकार हो जाता है। और दस मिनट के लिए हमने आटा रख दिया था सेट होने के लिए और फिर आटा के बाद चार बराबर भागों में लोई को तोड़ लेंगे और इसका तोड़ के छोटा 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 मतलब पराठा बेल के तैयार कर लेंगे ऐसे। आप बेलन, चकला बेलन पे भी बेल सकते हो या हाथ से भी ऐसे कर सकते हो। बाजरा का आटा है तो किनारा थोड़ा फटता है। और ये ये मतलब ये लड्डू चूरमा जो है वो ठंड के दिन में ही बनाया जाता है और बहुत टेस्टी होता है और आपको ठंड से दूर रखता है। फिर हम एक तावा गरम करेंगे और इस पराठे को अच्छे से सुनहरा होने तक सेक लेंगे और धीमी आंच पे बिल्कुल सेकेंगे थोड़ा थोड़ा घी लगा के धीमी आंच पे सेकेंगे। एक बार के पराठा सेकने में हमारा पाँच से दस पंद्रह मिनट तक लग जाएगा, लेकिन पराठा बिल्कुल ही क्रिस्प सेकना है धीरे धीरे आंच पे। हम, मेरी तवा थोड़ी बड़ी है तो हम दो पराठा एक साथ डाल लेंगे और इस जो थोड़ा हल्का सेक गया उसको साइड में करके फिर दूसरा पराठे को भी हम अच्छे तरह से सेक लेंगे। देखिए ऐसे खूब अच्छा सेकना है, सेकने का। और किनारा पर फट रहा है तो उससे कोई मतलब नहीं है। और कहीं आपका पराठा टूट भी जाए तो उससे भी मतलब नहीं है, क्योंकि इस पराठे को तोड़ के मतलब ग्राइंड ही करना है, चूरमा बनाना है हमें। ये बाजरा चूरमा का लड्डू है। देखिए ऐसे। फिर जो तिल हमने भुना था, आधा तिल को हम ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। और ये पराठा भी हमारा सीख गया और इसको छोटा छोटा तोड़ के हम ग्राइंड करके इसका चूरमा बनाएँगे। राजस्थान की फ़ेमस मिठाई है और इसको ठंड के दिन में ही हम बनाते हैं। देखिए पिसी हुई तिल और बाजरा का वो चूरम, चूरमा जो बनाए थे उसको हम मिक्स कर लिया। फिर एक पैन रखेंगे, उसमें आधा चम्मच घी डालेंगे और आधा कटोरा गुड़ को तोड़ के हम डाल लेंगे। गुड़ को हम मेल्ट करेंगे और फिर पीसी हुई और साबुत तिल दोनों को डाल के हम मिला लेंगे। देखिए, और फिर गुड़ के मेल्ट होने का हम इंतज़ार करेंगे। गुड़ हमारा धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है और मेल्ट होने देंगे। देखिए, झाग की तरह बनने लगा है, इसमें कोई तार या चिपचिपी नहीं करनी है, बस इसको अच्छे से मेल्ट कर लेना और थोड़ा सा झाग आने लगे, बस इसकी पहचान इतनी है। फिर इसमें डाल के हम मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, एक बार आप ज़रूर बना के ट्राई करें और पसंद आए तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा ठंडा करके इसको बांधे नहीं कि इसको गरम गरम ही बांधना है।
ठंडा करके ही बाने। लड्डू बहुत ही टेस्टी बाजरा चूरमा के लड्डू है और आपको हर मतलब जोड़ों की दर्द हो, कमर दर्द हो या बच्चे बच्चे उच्चे को भी सर्दी जुकाम से बचा के रखता है। कितनी अच्छी लड्डू बनी है। प्लीज़ एक बार बनाएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.